हलो गाइस कैसे आप साह अच्छे होंगे और दोस्तों स्वागत करता हूं आपका अपनी यूटूब चैनल जीनिस गृू मैं दोस्तों आज फिर से एक संधार वीडियो में आप सभी मुश्ट ली स्वागत है बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम दो टापिक के ऊपर बात करेंगे नमर फास्ट फ्लाइट मोड होता क्या है एंड नमर सेकेंड फ्लाइट मोड जब हम ओन कर देते हैं तो हम क्यों इंटरनेट सर्विसेस को जो है यूज नहीं कर पाते हैं मुष्टली होता क्या है कि जब भी हम कोई इंटरेस्टिंग मॉवी या कोई लाइन मॉवी देख रहे होते हैं या हम कोई अपना गेम खेल रहे होते हैं लाइक पब जी जो कि आजकल ट्रेंडिंग पर हैं तो जो सिच्विस न में अगर हमसे बारवार कोई कॉल करता है तो हम क्या करते हैं कि अपना जो flight mode होता है उससे service को enable करके और उसके call या message से बच जाते हैं वट guys हम flight mode को enable करने के बाद अपना जो game या video movies है उसका मज़ा नहीं लेपाते है तो गाइस होता क्या है कि ऐसे में फिर आम फॉन रखना ही पड़ता है वाट गाइस नहीं आज गी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप लाइट मोड एक्टिवेट करने के बाद भी इंटरनेट सर्विस का यूज कैसी कर सकते हैं तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं एक बार फिर से कहना चाहूंगा अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार कर देना तो चलिए गाइस फटावर से देख लेते हैं पहले जान लेते हैं फ्लाइट मूड आखिरकार होता गया गाइस फ्लाइट मूड जब हम इनेवल करते हैं तो हमारे मुवाइल के जो ट्रैंसमेंशन सिगनल होते हैं वो पूरी तरह बंद हो जाते हैं और यही बज़ए होती है कि जब कोई सामने वाला परसन या कोई अध प्लाइट मोड आपने देखा होगा ख्लोस हो जाते हैं तो गया इससे होता क्या है कि हमारे जो बैटरी वेक अप होता है वो भी ज्यादा हाई हो जाता है एंड गैस जब भी आपका फॉन एक या दो परसेंट सम्तिंग रह जाए तब आप फ्लाइट मोड ओन करके चार्ज हंडेट परसेंट करके और तब उस वेंटरी का यूज करके देखना तो गैस वो पहले के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा चलेगा फ्लाइट मोड ओन करके जो चार्ज किया वह वाला वेंटरी तो यह टिप्स बहुत यूजपुल है और अगर आपने इस टिप्स को यूज नहीं किया है तो करना एक बार अपने फॉन का जो फ्लाइट मोड होता है उसे नेवल करके और फॉन चार्ज पर लगा देना और हंडेट परसेंट जब हो जाए तब उसे आठा के तब चार्ज करना तो गैस अब फटावर से देख लेते हैं कि फ्लाइट मोड ओन करके तो फटाफट से इसके बारे में जान लेते हैं तो इसके लिए आप अपना जो डाइलर है वो ओपिन कर लीजिए और वहां पे मैं एक कोड डाइल करूंगा गैस यह कोड जैसे के आप डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएको और हम डाइल कर लेते हैं इसके प्रेस करेंगे इसके आपके सामने एक पॉप अपन होगा और उस पॉप अपन में आपको तीन ओप्शन देखने को मिल जाते हैं वो तीन ओप्शन कुछ इस तरीकी के होंगे member 1 and number 2 and one is is netson channel एंड मिल वाइप इप इन वहा scheint ओ दोस्तों हम समझ लेती हैं जो अपटम इन्फोमीशन वन हमारी फोचप था यां दो ऑिन फोपिशन उपर मेशन मारी उनर को मैश्प से में अब वही sim select करने के बाद आप थोड़ा scroll करते हुए scroll down करते हुए नीचे आएंगे तो वहाँ पर आपको more का option देख जाएगा तो guys वहाँ पर आपको more option देख जाएगा वह आपको click कर देना है और उसके बाद enable data connection पर click कर देना है देखने को मिलेगा enable data connection तो guys बस आप इस trick को use कर लीजिए उसके बाद आप flight mode on कर देजिए और आपका internet आराम से चलता रहेगा और आपका जो गैमिंग वगेर आप continue कर सकते हैं तो दोस्तों यह थी कुछ हमारी छोटी सी टिप्स आपको बहुत पसंद आयोगी एक like and comment करके हमा मनुवल जरूर बढ़ाएं और दोस्तों अगर इस वीडियो से related या फ्लाइट मोड एक्टिवेट या कोड से related कोई भी आपकी queries है तो प्लीज मुझे comment box में जरूर बताएं और अगर कोई आपका question है तो भी उसे share करें तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं जल्द अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद